हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करने वाले हैं stugeron forte tablet के बारे में। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे इसका इंट्रोडक्शन, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके स्टोरेज यानी किस तापमान पे रखना चाहिए, मोड ऑफ एक्शन कैसे ये काम करती है, क्या क्या इसके यूजेस हैं, क्या साइड इफेक्ट हैं, किस तरीके से यूज़ करनी चाहिए, क्या इसकी डोजेज है, क्या इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन है यानी किस कंडीशन में इसे उपयोग नहीं करनी चाहिए। हम वन बाई वन करके इसके डिस्कस करेंगे। अब बात करें तो ये प्रिस्क्रिप्शन रिक्वायर्ड ड्रग है, यानी बिना प्रिस्क्रिप्शन के आपको बिना दवाई के पर्चे के ये स्टोर पे नहीं मिलेगी, तो इसके लिए प्रिस्क्रिप्शन रिक्वायर्ड होता है। मैन्युफैक्चर या मार्केटर देखें तो जानसीन फार्मास्यूटिकल से कंपनी बनाई और बेची जाती है। साल्ट कंपोजिशन देखें तो इसमें सिनार्जिन 75 mg में होता है। स्टोरेज देखें तो 30 डिग्री सेल्सियस के कम के तापमान पर इसे रखना चाहिए, ज़्यादा होगा तो ये ख़राब हो सकती है। कुछ और फैक्ट देखें तो ये केमिकल क्लास में देखें तो पाइपराजीन डेरिवेटिव ड्रग्स के अंडर आती है। हैबिट फॉर्मिंग नहीं होती यानी इसकी आदत नहीं पड़ती। थेरेपेटिक क्लास में देखें तो न्यूरो और सीएनएस के अंडर आती है। एक्शन क्लास में देखें ये कैल्शियम चैनल एंटागोनिस्ट होती है और एंटीहिस्टामाइन की भी कैटेगरी में ये आती है। अब बात करें इसके मोड ऑफ एक्शन के बारे में, यानी किस तरीके से काम करती है, ये क्या करती है, ये हमारे कान के ब्लड वेसल्स में जाके उन्हें कॉन्ट्रैक्ट होने से यानी सिकुड़ने से रोकती है, जिससे कि ब्लड फ्लो बना रहता है और पेशेंट को चक्कर में आराम आता है। अब बात करते हैं इसके यूसेज के बारे में, यानी किस किस कंडीशन में हमें इसे यूज़ करना चाहिए। तो सबसे पहले देखते हैं मोशन सिकनेस। मोशन सिकनेस का क्या मतलब होता है। मोशन सिकनेस में अगर आप कोई भी बंदा अगर ट्रैवल कर रहा है बाइक से, बस से, किसी से भी, तो उस कंडीशन में उसे जी मचलाना, चक्कर आने या उल्टियाँ आती हैं तो उसे ये रोकता है। अब बात करें वर्टाइगो यानी चक्कर आने की कंडीशन में भी अच्छा काम करता है। तीसरी कंडीशन देखें तो मीनियर डिसीज में इसका उपयोग किया जाता है। मीनियर डिसीज में क्या होता है, कान में ब्लड वेसल्स में प्रेशर ज़्यादा बन जाता है, उस प्रेशर को भी कम करके रिलीफ करता है और पेशेंट को आराम आता है। अब बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में तो इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट होते हैं, जैसे कि पेशेंट को नींद आती है, कभी कभार जी मचलाना भी हो सकता है। अगर लॉन्ग टर्म में यूज़ करें तो वेट भी बढ़ सकता है या फिर इनडाइजेशन की दिक्कत भी आ सकती है अगर लॉन्ग टर्म में यूज़ करेंगे तो। अब बात करें इसके डोसेस के बारे में, यानी हमें इसकी क्या डोसेस लेनी चाहिए। वैसे तो एक दिन में एक टैबलेट ओडी या फिर अकॉर्डिंग टू कंडीशन बीडी लेनी चाहिए। इंट्रैक्शन देखें मेडिसिन के साथ, यानी किस किस ड्रग के साथ ज़्यादा इसका रिएक्शन होता है, तो एमाइट्रिप्टिलिन, ट्रामाडोल, क्लोरफेनिरामाइन, डाइजीपाम, इनके सबके साथ मॉडरेट है, हल्का ही इंट्रैक्शन होता है, यानी इसकी इफिकेसी पे भी कम फर्क पड़ता है, ऐसा कोई खास फर्क नहीं पड़ता।
अब बात करने वाले हैं हम इसके कॉन्ट्राइंडिकेशन के बारे में, यानी किस किस कंडीशन में इसे नहीं देना चाहिए। अगर कोई भी पेशेंट को इससे एलर्जी है तो उस कंडीशन में इसे नहीं देना चाहिए, या फिर कोई भी बच्चा पाँच साल से कम का है उसे इसका तो इसे नहीं देना चाहिए। अब बात करते हैं हम इसे प्रेगनेंसी में देनी चाहिए नहीं देनी चाहिए, तो इसे प्रेगनेंसी में बिल्कुल नहीं देनी चाहिए। अगर देनी भी है तो अच्छे कंसल्टेंट से डिस्कस कर लें, या फिर अगर ब्रेस्ट फीडिंग करा रहे हो जब भी इसे नहीं देनी चाहिए। और करंट इसका प्राइस के बारे में बात करें तो आज का जो इसका प्राइसेस है ट्वेंटी टैबलेट का थ्री नाइन्टी सिक्स रुपीज़ है आज का। आई होप आपको वीडियो पसंद आई, तो वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर, चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।